सुपर्ब, एकदम बढ़िया। देखने में लग रहा है ना इतना स्वादिष्ट चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा, और वो भी पैन में। हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आराधना, बहुत बहुत स्वागत है आपका कोयनास किचन में। आज की हमारी रेसिपी है चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा और इसे आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से। और आज हम बनाएंगे इसको पैन में। जी हाँ, आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी पैन में कितनी आसानी से हम चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा को भी पैन में बना सकते हैं। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले लेंगे मैदा, 2 कप मैदा ले रही हूँ यहाँ पे मैं। इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें 1 चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच डालूंगी इसमें बेकिंग सोडा और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लेंगे हम इसमें नमक। अब फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इसमें ऐड करना है शुगर, या शुगर पाउडर फॉर्म में मैं यूज़ कर रही हूँ आधा चम्मच, और इन सबको बड़े अच्छे से हम मिला लेंगे। अब इसमें ऐड करना है मुझे दही। यहाँ मैं ले रही हूँ आधा कप दही। हमने 2 कप मैदा लिया है तो उसके हिसाब से उसका 1/4 पार्ट दही हम उसमें ऐड कर लेंगे। तो मैं इसमें आधा कप यूज़ कर रही हूँ और बहुत अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बिल्कुल नरम आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। पानी आप बहुत धीरे धीरे डालिए ताकि हमारा आटा जो है वो बिल्कुल बढ़िया लगकर तैयार हो, बिल्कुल ढीला ना हो जाए वो। ये देखिए किस तरह से ये हुआ है। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे रिफाइंड ऑयल। हाथों में लगाकर इसको काफ़ी अच्छे से मसल मसल के आटे को एकदम हम कर लेंगे चिकना। हमें इसे बहुत अच्छे से फ्रेंड्स मसलना है क्योंकि ये बहुत चिपकेगा जब आप इस फॉर्म में होगा आपके पास आटा, तो उसमें थोड़ा थोड़ा हाथों में रिफाइंड लगाते हुए इसे बार बार बहुत अच्छे से मसल मसल कर हमें रेडी करना है। और जब आप इसे बहुत अच्छे से मसल कर रेडी करोगे तो ये देखिए ये बिल्कुल ही नरम आटा लगकर तैयार हो जाएगा। अब हम इसे रख देंगे कम से कम 2-3 घंटों के लिए ढककर अच्छे से।
ये देखिए कितना हमारा आटा जो है आफ्टर 2-3 आवर्स बहुत ही नरम हो गया है और थोड़ा सा फूल गया है। अब हम फिर से क्या करेंगे, हाथों में थोड़ा सा लगा लेंगे ऑयल और इसको काफ़ी अच्छे से फिर से मसल लेंगे। फ्रेंड्स, जितना हमारा सॉफ्ट डो होगा उतना ही सॉफ्ट हमारा बेस बनेगा। तो आप ट्राई करिए कि काफ़ी अच्छे से इसे मसल लीजिए। अब हम लगाएंगे हाथों में थोड़ा सा ड्राई मैदा और इसकी लोई को काट लेंगे। लोई हमें थोड़ी सी बड़ी ही लेनी है क्योंकि बेस को हम रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे, तो चपाती से थोड़ा आटा हम ज़्यादा लेंगे लोई में। तो इस तरह से आप 3 से 4 लोई आपकी इससे आटे से कट जाएंगी। तो यहाँ मैं जो लोई ली है तो आप देख पा रहे होंगे एक छोटी ली है और एक ली है हमने थोड़ी बड़ी लोई। बड़ी लोई का जैसे बेस बनाएंगे हम। अब जो मैंने छोटी लोई ली है फ्रेंड्स, पहले इसको बेल कर रेडी कर लेते हैं और मैं आपको दिखा दूंगी अभी हमने ये छोटी लोई किस लिए ली है। पहले इसे बेलेंगे और ये वाली लोई जो हमारी है इससे हम बिल्कुल चपाती जैसा बेल कर रेडी कर लेंगे। बिल्कुल पतला बेलना है आपको इसको, मोटा बिल्कुल नहीं रखेंगे हम, बिल्कुल चपाती जैसा आपको इसे रोल आउट करना है। इसे हम बिल्कुल पतला रखेंगे। ये देखिए बिल्कुल पतला है ना, चपाती जैसा। अब हमें क्या करना है, हम एक रखेंगे तवा गैस के ऊपर। अब इसे गर्म हम बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम के ऊपर इसे हम सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा भी हमें इसे नहीं सेकना है कि हम इस पे मतलब ये समझ लो, ये देखिए ऊपर थोड़े से बबल से आ गए तो मैं चेंज कर लेती हूँ। ये बिल्कुल वाइट ही रखना है हमें, इसके ऊपर गोल्डन से निशान भी ना बने, इतना ही हमें सेकना है इसे, बहुत कम, बस थोड़ा सा हमें इसे पकाना है। ये देखिए बस इसी स्टेज में मैं इसे रख लूँगी निकाल के, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। बस इस तरह से निकाल लेंगे। अब हम ये बेस जो हम पिज़्ज़ा का बनाने वाले हैं इसको बेलेंगे। इसे दोस्तों हमें मोटा ही बेलना है, इसे बहुत ज़्यादा पतला हम नहीं करेंगे। आप इसे उतने साइज़ का बेलिए जिसमें आप पैन में बनाने वाले हो उसी नाप का।
अब लेंगे एक फोक और फोक की हेल्प से पूरे बेस पर हम इस तरह से निशान बना लेंगे ताकि पिज़्ज़ा हमारा फूल ना जाए, क्योंकि हमने इसमें बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा सब कुछ डाला हुआ है। अगर हम इसे इस तरह से पकाएंगे तो ये पूरा फूल जाएगा। अब दोस्तों इसमें क्या करूँगी मैंने ली है यहाँ पे चीज़ स्लाइसेस। सो मैं इसमें ये चीज़ स्लाइसेस काफ़ी अच्छे से इस तरह से हम रख लेंगे। अब हमने जो रोटी बनाकर अभी रेडी करी है, इससे हम इन चीज़ स्लाइसेस को कवर अप कर देंगे और साइड से इसकी बिल्कुल मोड़ देंगे और थोड़ा सा दबाते हुए इसे अच्छे से चिपका देंगे ताकि ये चीज़ जो है हमारा मेल्ट होकर बाहर ना निकले। इस तरह से अब फोक की हेल्प से हमें इसे फिर से इसमें निशान बना लेंगे ताकि ये फूल ना जाए। अब हम इस पे अप्लाई करेंगे पिज़्ज़ा सॉस। यहाँ मैं रेडीमेड पिज़्ज़ा सॉस इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसको हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे बेस के ऊपर, काफ़ी अच्छे से फैला लेंगे। अब हमें डालना है इसमें चीज़। यहाँ मैंने मोज़रेला चीज़ ये ग्रेटेड फॉर्म में लिया है, इसे बहुत अच्छे से डाल लेंगे हम। अब इसमें लगा देंगे टॉपिंग्स। टॉपिंग्स आप अपनी चॉइस की कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो आपको वेजिटेबल पसंद हो आप उसी को एज अ टॉपिंग इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ मैंने टमाटर लिया है और कैप्सिकम लगा दे रही हूँ, कॉर्न है और मेरे पास अनियन है, इन सब को हम अच्छे से लगा देंगे। अब हमें जब हम अपनी टॉपिंग्स को पूरे अच्छे से इस तरह से लगा लें, फिर हम थोड़ा सा चीज़ और डाल देंगे ऊपर से। अब हमें डालनी है चिली फ्लेक्स, स्प्रिंकल कर लेंगे अच्छे से और उसमें स्प्रिंकल कर देंगे मिक्स्ड हर्ब्स। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है पिज़्ज़ा में। आप चाहो तो मिक्स हर्ब्स या ऑर्गेनो कुछ भी अप्लाई कर सकते हो। अब हमने लिया है पैन, इसको करेंगे ग्रीस। फ्लेम को हमें रखना है बिल्कुल लो फ्लेम पे, उसे हम हाई नहीं करेंगे, लो पे ही पकाएंगे। तो अब हम बेस को शिफ्ट कर लेते हैं पिज़्ज़ा को अपने पैन में।
अब हमें इसे करना है कवर। तो दोस्तों उससे पहले आप साइड्स में चाहो तो इसके थोड़ा सा ऑयल जो है वो अप्लाई कर सकते हो। अब हम इसी पोजीशन में इसे कम से कम 8 से 10 मिनट तक लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। और फ्रेंड्स, आप इस तरह से देख पा सकते हो उसमें कि आपका पिज़्ज़ा जो है वो पका है या नहीं। जैसे ही मेरा ट्रांसपेरेंट है लिड, तो मैं बाहर से ही देख पा रही हूँ उसमें कि मेरा बेस जो है वो पक गया या नहीं। अगर आप दूसरा ढक्कन भी नॉर्मल पैन में बनाते हो तब भी आप उसमें आपको इतना ही टाइम लगेगा कि कम से कम 7-8 मिनट के बाद आप उसको चेक कर सकते हो एक बार हटाकर कि आपका बेस पका है या नहीं। नहीं तो आप और 3-4 मिनट के लिए उसको इसी तरह से बेक कर लीजिए। ये फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा बनता है, काफ़ी टेस्टी बनता है। आप इसे जब चाहो घर पर एंजॉय कर सकते हो। ये देखिए बेस हमारा फूलना स्टार्ट हो गया है और उसमें एकदम से थोड़ी सी फुलावट आ गई है। आप इसी तरह से देख सकते हो। और तकरीबन आराम से 8 से 10 मिनट लगते हैं पिज़्ज़ा को बेक होने में। और एग्जैक्ट टाइम के बाद आप देखोगे पिज़्ज़ा आपका पूरी तरह से रेडी हो गया होगा। फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छे से इस तरह से पक जाता है और काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इसे कभी भी इंजॉय कर सकते हो, चाहे तो वीकेंड में बनाइए। दोस्तों, मेरे साथ अपने कमेंट ज़रूर शेयर कीजिए करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, ताकि मुझे और मोटिवेशन मिले, मैं आपके लिए और नई सी नई रेसिपीज़ लाऊं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से बेक हो गया हमारा पिज़्ज़ा, उसका चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितना फूल कर बहुत ही अच्छे से पका है हमारा बेस। और मैं अब इसको काट लेते हैं और इसे सर्व कर लेते हैं। एकदम हॉट हॉट है। आप भी इसी तरह से बनाइए और अपने फैमिली मेम्बर्स को, अपने फ्रेंड्स को, किसी को भी टेस्ट करवाइए। दोस्तों, सबको बहुत पसंद आने वाला है और मज़ेदार लगने वाला है। बहुत ही अच्छा पिज़्ज़ा ये बनकर रेडी होता है हमारा और खाने में हर किसी का फेवरेट है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर करिए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए दोस्तों, मैं अभी आपको इसको उठाकर बता देती हूँ कि हमने जो चीज़ अंदर डाला था वो किस तरह से अंदर बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये हमारा चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा।
एकदम भर भर के चीज़ का टेस्ट आता है इसमें, काफ़ी टेस्टी लगता है। ये देखिए, इसी तरह से पूरा पिज़्ज़ा में स्प्रेड आउट होता है हमारा चीज़, अंदर भी और बाहर भी। तो है ना ये सुपर चीज़ी पिज़्ज़ा, और बहुत ही यम्मी बनता है ये टेस्ट में। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। देखिए हमने कितने आसान तरीके से घर पर ही चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा को रेडी कर लिया। आप कभी भी इसे ट्राई कर सकते हो। तो ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगली बार फिर मिलेंगे एक बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।